तो आप अपनियां क्यों नहीं देखते और दूसरा आपने बोला कि हमने पांच तारिक तो क्यों भाई यह राम बंदर का शिला नहीं आज के आप से पूछ के करेंगे हमारी अपनी मर्जी है कश्मीर आपका है कि नमस्कार दोस्तों आप सभी का हमारे वर्ल्ड नियुजान इंडिया चैनल पर बहुत ही स्वागत है यदि आप इस चैनल पर नहीं तो प्लीज सब्सक्राइब करना ना भूलेगा और वीडियो अच्छा लगे तो लाइक और सेड़ बनता है दोस्तों तो चलिए चलते हैं आ टैलेंज सिर्फ पॉर्कियों के पास ही हो सकता है आप मैंसे काफी लोग यदि पाकिस्टानी मीडिया को फॉलो करते हो तो आप लोगों ने नौटिस किया होगा कि किस तरीके से पाकिस्टानी इंडियन को अपने चैनल पर बुलवाते हैं और फिर उनके हाथों से अपने ह पाकिस्तान की और अपने मीडिया ग्रूप की बेचिती करते वे देखेंगे तो चलिए देखे आज का ये वीडियो जै हिन्द जै भारा अच अगस 2019 को भारत ने मकबुजा कश्मिर की दाखली खुदमुखतारी पर हमला करके उसकी खुसूसी हैसियत भी खतम करती लेकिन इसके बावजूद भारत वो नतीजा हासल करने में नाकाम रहा जो वो पिछली साथ दहाईयों से हासल करने की कोशश में है मकबुजा कश्मिर के अवाम आज भी सरापा इतजाज हैं और दूसरी जाने पाकिस्तान ने भी अपना सरकारी नक्षा जारी कर दिया जिसमें मकबुजा कश्मिर और लदाक को पाकिस्तान का हिस्सा जाहर किया गया अच्छा मक्बूजा कश्मीर का मौमला पाकिसान भारत के तालुकात की रह में अगर मैं को कि सबसे बड़ी रुकावच है तो बिल्कुल गलत नहीं होगा बहुत बड़ी रुकावच है और जब तक इस मसेले का कोई मनतकी हल नहीं निकाला जाएगा बात घूम फिर कर जंग तक ही जाएगी पाकिसान भारत के दर्मियान हमने पहले भी देखा के कई जंगे हो चुकी हैं और हाल ही में एक बार फिर जंग का महौल भी पैदा हो गया था जिसमें भारत ने अपने दो जंगी जहाज भी गवा दिये मौमला अब भी तश्वीशनाक है उतना ही जितनी मकबुजा कश्मीर के सुरत तेहाल तश्वीशनाक है मकबुजा कश्मीर के साथ भारत का जो गैर इनसानी सुलूक है सब देख रहे हैं क्या भारत को मकबुजा कश्मीर इन हतकंडों से पराचा सब कभी मिल सकेगा फिर एक शब खून मारा गया पाँच अगस को ये पाँच अगस की तारीख पारत के अंदर ऐसे ही शब खून के लिए है जैसे अभी राम बंदर बनाने का काम भी पाँच अगस को किया गया है और इसके नतीजे में जो आपका सवाल है मैं ये बात ये जो हमारे पैनल में दूसरे हज़रात बैठे हैं एक मैं तीन जंगे हो चुकी है इस मुदू पर आपका हर आर्मी चीफ ये लिख चुका है कि ताकत के जरीए से हम मकूदा कश्वीर को अपने साथ नहीं डख सकते दुनिया के अंदर कोई भी असूल ले लें आप डेमोक्रेसी का लें आप असूल जो है वो लें आजादी की तहरीकों का तो ये बात नविश्टा ये दिवार है वागा कि उस पार जो आसमान है उस पर लिख नी गई है कि भारत उल्टा भी लटक जाए मूदी जैसे वहां राममंदर में जमीन पे लेट गया था इसी तरह मूदी लेट भी जाए तब भी वो मकबूदा कश्वीर के अवाम को अपने साथ नहीं मिला सकी ठीक है डी करनल शनेंदे साब आपके तरह आना चाओंगी अब सर पाकिस्तान ने आप लोगों के दो जंगी जहाज बीमार गिराए एक पाइलट गिरफतार कर लिया चीन ने आपके फॉजीयों की बकाइदा जो कहते दुर्गत बनाई इसी को कहते दुर्गत बनाना मकबुजा कुश्मिर के नहत्ते मासूम कुश्मिरों की आवास को आप नौ लाक फॉज के बावजुद दबा नी सके सर ये की सवाल एक जिमेदार रियासत होने का सबूत आखिर आप लोग कब देंगे जी जहन, तरी गुड़ आपने जो सवाल किये मैं लिख लिए पहली बात यह जो बात चल रही है पांच अगस्ट की के हर एक चीज पांच अगस्ट को ही करी जाती है अ मेरे खाल आपको लगता है सही में के पांच अगस्ट का कोई सिग्निफिकन्स है कोई significance, it's just a date, हमको जो करना है, हमारे देश को जो करना है, हमारी देश की जो गर्मन्मेंट को जो करना है, वो अपने हिसाब से करती है, लोगों के हिसाब से करती है, कि हमारे यहां एक democratic setup है, लेकिन फिर भी, आपने सवाल पूछे हैं, तो जवाब देना चाहिए, लेकि मेरा सोच है, हो सकता है, आपके यहां यह सोच बहुत popular ना हो, कि आपस में हमारी जो चाहे हैं, सोचल मीडिया पर, टीवी मीडिया पर, ओफीशल, नॉन ओफीशल, सीक्रेट, जो भी बात हो, बातचीत की जो नीव है, वो मजबूत होनी चाहिए, सच्चाई पर होनी चाहिए, क दो जाहाज गिरे, जबकि आपका ओफीशल डिकलरेशन है, एक का, अगर दो जाहाज गिरे तो दूसर पाइलेट कहां गया, दूसरे जाहाज का मलबा कहां गया, वो सारी बाते हैं, आपके आइस पी आर के जो गफूर साथ जैनल, उन्होंने बड़े क्लारिटी से लाइव शो में का, यह मैं नहीं कह रहा हूँ, यह आपका टीवी कह रहा हूँ, इसलिए जूट पर नहीं जाएंगे, हम सच्चा ही पर जाएंगे, और सच्चा ही यह है कि यह हमारा एक जाबाज पाइलेट आपके हाँ आया, और आपके हां से हमारे को वापस आ गया, आप उसे इतली हुई है, उनको आप इग्नोर ना करें, उनको जुटलाने की कोशिश ना करें, क्योंकि जो सिस्टम, मैं कहता हूँ, जो भी फौजी सिस्टम, जब कुछ बोलता है, तो बड़े सीधे शब्दों में बोलता है, चाहे वो गफूर साब हो, चाहे वो हमारे यहां, तो जो आपने हमारे जहाज गिराए थे, बकॉल आप लोगों के और आपके ही मीडिया ने आपका मजाक उडाया तो ता मसकर का निशाना बनाया था, कि आप किस जहाज के टुकडे दिखा के कह रहे हैं, कि पाकिस्तान का जहाज है, जब कि वो मिक 21 था, मुझे बताएं कि आप जहाज गिराने और दख्त गिराने को एक जैसा मान रही हैं, तो ये मैं समझूंगा, ये बत क्लियर है, पाकिस्तान और भारत दोनों एटमी कुवत हैं, सब को पता है और एटमी जंग का अंजाम क्या होगा, ये आप भी जानते हैं, और हम भी जानते हैं, तो क्या मिल कर मामला हल करना ज्यादा बेतर नहीं है, अकलमंदी नहीं है? को अगर आप घुन कर आप इन्डिया जूट बोल रहा है, और अगर यह इन्डिया जूट बोलता है, इन्डिया जूट बोल रहा है, पाकिस्तान का सच बोलता है, अमेरिकन अबैसडर टू अफगानिस्तान जिल्मेख Kahlil Sraad ने खुद अपनी किताब में लिकशा है, कि हमार नहीं हम पाकिस्तान पर पर comments यही बाद से लगना को वह नीदिय के निन्स एक घरी उजगन आगा बाद में गांप इसे लिए आनब्म पी मां ली निर्वार सुप तक यहां पर दापी हुई तो अगर आप एक ऐसे एक ऐसे गोर्णमन इंस्टिशनलाइज जो जोट बोल रही है तो उस पर आप कैसे प्रस कर सकते हैं इंडिया को कि तरसी ने आच तक नहीं बोला क्या अमेरिका ने बोला इंडिया जोट बोलता है किया किसी और European country ने बोला किसी और बोला वर्ल में तो आप कैसे उस country को पिडि़ कर सकते हैं जो कि जिसी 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 तो यह कि गाये से वहबत पराज़ा सब सिर्फ इस हद तक कि कोई मुसल्मान अगर गाये की कुर्बानी का रहे एद अलजापर तो आप मुसल्मान के पीछे चुरियां चाकू लेके चल दोड़ें अपने मुफाद के लिए बिजनिस भी करेंगे उस गोश्ट से यह बिल्कुल यह कोई इनसान है बहातों धरिंदगी का एक खेल है लोगों को जिबा कर दिया जाता है करनल करनल का अगर गोश्ट यानि आप कौन होते हैं लोगों को क चैने वाले कि आप अहम पॉइंट आपने रिज़ किया अपने आपके बातों का जवाब मैं लेती हूं प्राचा जी आप नहीं यह बोला कि हमारे आंक गाये का यूरिन पीते हैं और गाये डंग ताव डंग खाते हैं आपने हम कभी हमें मना नहीं किया तो आपको बता काव डंग कोई नहीं खाता है काव यूरिन जरूर पिया जाता है आपके यहां हदेश में लेखना है कि उट का पीजिए और पीते हैं लोग मैं आपको वीडियो दिखाता हूं हमने कभी मना किया आपको आप कौनोते मना करने वाले आ इत जूसरी चीज आप कह रहे हैं कि ग्यान वापी मस्जिद, वेप पे हंगामा हो रहा है, आपको कहां दिखा, कहीं दिखा, मथुरा की मस्जिद पर कहीं दिखा, एक भी प्रटेस दिखा, किसी ने भी बोला, आप दूसरी चीज, मैं आपको बताता हूँ, अब मेरा अंसर सुनिये पूरा, ग्यान वापी, संस् लेकिन अब भी हिंदू, ये नहीं बोल रहा है, उसे तोड़ा जाए, आप लोग बता रहे हैं, आप लोग जूट बोल रहे हैं, यहां बैठके, बिल्कुल सच, आप मुझे एक प्रटेस दिखा दीजिए उस पर, पता नहीं क्या-क्या बोलते रहते हैं, ये है कि हमें रपोर्ट आई है, कि दुनिया में हजूमी तशद्द जो है, ये जो माब टेररिजम है, उसमें भारत सब से आगे है, भारत सब से आगे है, माब टेररिजम में, लोगों को जिवा कर दिया जाता है, लोगों वो बसों से ट्रकों से उतार के, उनको बार रहे हैं, र आपको पता नहीं है यहां पर इतनी तशद्दत होती है भाई साथ तशद्दत होने के बाद भी यहां पर मुस्लिम्स बड़े खुश है बड़ी बड़ी इंडस्ट्री चला रहे हैं आपको पता नहीं है यहां पर आप एक नहीं बता सकते हैं बोलना शुरू हो गया आप और दूसरी चीज़ एक बने डियार फिर आप बोलना शुरू गया आपने यह बोला कि वहां इंडिया में तबरेज और यह और वो लिंचिंग बताई आपके लड़के ने फेस्बुक में लिख दिया था तो उसको हॉस्टिल से निकाल के लिंच कर दिया गया नहीं हुआ प्लास्पेमी गई केस ताना वो भी तो आप अपने यह क्यों नहीं देखते और दूसरा आपने बोला कि हमने पांच तारीक तो क्यों भाई यह राम बंदर का शिलान नयास कि आप से पूचके करेंगे हमारी अपनी मर्जी है कश्मीर आपका है क्या आप से पूचके नहीं करेंगे को खुदागा खौफ तो करें रहा है रोहे चर्मा को खुदागा खौफ तो रहो इसके अपने इंसाफ़ता दिनू आपको मरवा रहे कि को रहे जी लास्ट को इंदिया को तोड़ने के चिकर में